Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे about another kind of simple permanent tissue present in plants. हम पढ़ेंगे अबाउट स्क्लेरेनकाइमा। अभी तक हम देख चुके हैं अबाउट कॉलेनकाइमा एंड पैरेन्काइमा की किस टाइप के Tissues हैं। अगर अभी तक आपने नहीं देखी हैं वो वीडियोस डिटेल में अगर आप जानना चाहते हैं Tissues के बारे में तो अभी रजिस्टर कीजिए वेब पोर्टल पर विच इज़ abhyasonline.in। वहाँ पर जाकर आपको इन वीडियोस को देखिए और डिटेल में जानिए कि सिंपल परमानेंट Tissues क्या हैं और कितने टाइप्स के हैं ये। तो यहाँ बेसिकली हम बात करेंगे another type of simple permanent tissue जो कि है स्क्लेरेनकाइमा। तो जो स्क्लेरेनकाइमा हमारे पास टिश्यू है ये हमारे पास है सिंपल परमानेंट टिश्यू। इट ये काफ़ी कैसे सेल्स हैं, ये होते हैं डेड सेल्स और ये जो है flexibility और strength प्रोवाइड करते हैं प्लांट को। तो देखेंगे कि इनकी, अ, जो सेल्स हैं, जो ये Tissues हैं, इनके अंदर किस टाइप की थिकनिंग प्रेजेंट होती है, किन किन पार्ट्स में ये प्लांट्स में मिलते हैं और कैसे ये बाकी सेल से डिफर करते हैं। सो बेसिकली इनके अगर हम स्क्लेरेनकाइमा के बारे में पढ़ते हैं तो ये जो सेल्स होते हैं ये थिक सेल्स होते हैं, इलोंगेटेड सेल्स होते हैं, ठीक है, थिक वॉल्ड और इलोंगेटेड सेल्स होते हैं इनके स्क्लेरेनकाइमा के अंदर। जो सेल्स हैं वो सराउंडेड होते हैं by the thickening of lignin, ठीक है। एक केमिकल प्रेजेंट होता है इनकी वॉल्स के अराउंड जिसे हम बोलते हैं लिग्निन, जो बेसिकली इन, अ, जो सेल्स हैं उन्हें strength प्रोवाइड करते हैं। जो फर्दर ये जो Tissues हैं, अ, स्क्लेरेनकाइमा के, वो फिर फर्दर क्या है प्लांट को strength प्रोवाइड करते हैं। So their, uh, cells are, uh, surrounded by lignin chemical. तो ये जो टिश्यू है उसके अंदर क्या है, उनके सेल्स के अराउंड लिग्निन है, जो लिग्निन एक केमिकल है जो टिश्यू को क्या है थिकनेस प्रोवाइड करेगा, प्लस ये जो इस टिश्यू के सेल्स हैं उसको strength प्रोवाइड करेगा, flexibility प्रोवाइड करेगा। लिग्निन एक ऐसा सब्सटेंस है, बेसिकली ये हार्ड सेल्स होते हैं और इन सेल्स के अंदर क्योंकि ये डेड सेल्स हैं और लिग्निन की डिपोजिशन है तो ये और ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं। तो ये बेसिकली किस टाइप के सेल्स हैं, डेड सेल्स होते हैं, डेड सेल्स के बने होते हैं, ठीक है। तो इसलिए ऑटोमेटिकली एक तो डेड है उस वजह से हार्ड है, प्लस हमने यहाँ पर लिग्निन की डिपोजिशन है उस वजह से ये टिश्यू है वो हार्ड हो जाता है। अब हार्ड टिश्यू हमें बॉडी, अ, प्लांट की बॉडी में किस किस जगह चाहिए उससे ही हम जान जाएंगे कि इनकी लोकेशंस कहाँ हैं। तो इसकी लोकेशन की अगर बात करें हम, लोकेशन ये, अ, जो प्लांट के दो पार्ट्स हैं जहाँ ये मिलेगा उसमें हमारे पास आ जाती है स्टेम, वेन्स ऑफ लीव्स, ठीक है, हमारे पास स्टेम में आ जाएंगी। वेन्स हैं जो लीव्स की उसके ऊपर मिलती हैं। कवरिंग होती है जो नट्स की और सीड्स की, वहाँ पर हमें हार्ड टिश्यू की प्रेजेंट, अ, प्रेजेंस ज़रूरी है, वहाँ पर हार्ड टिश्यू नीड होता है तो वहाँ पर भी ये टिश्यू प्रेजेंट होता है। सो स्टेम है, वेन्स ऑफ लीव्स हैं। तो इन इन पार्ट्स में क्या है प्लांट की ये टिश्यू मिलता है। स्टेम को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेगा, वेन्स हैं जो लीव्स की वहाँ भी स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है ये, और लीव्स को क्या है एक, अ, बिल्कुल ही फ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर नहीं होने दे रहा है, कुछ स्ट्रेंथ उसे प्रोवाइड कर रहा है वेन्स के, वेन्स के अंदर ये टिश्यू प्रेजेंट होकर। आफ्टर दैट कवरिंग है सीड्स की और नट्स की, वो स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू की बनी होती है। जो स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू है वो हमें मैक्सिममली मिलता है in the husk of coconut, ठीक है, और इसको जो है जिन प्लांट्स में सबसे ज़्यादा मिलता है उन्हें हम डिफरेंट पार्ट, अ, चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, लाइक जूट है उसके अंदर काफ़ी अच्छा कंटेंट होता है स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू का, ठीक है। और हमारे पास फ्लेक्स है, फ्लेक्स को यूज़ करते हैं हम, तो इसका यूज़ कहाँ आ जाता है, तो जो स्क्लेरेनकाइमा हमारे पास है वो जूट और फ्लेक्स के अंदर मिलता है, जिसको हम यूज़ करते हैं, स्ट्रेंथ प्रोवाइड ही करता है वो। जो हमारे पास जूट के हमारे पास बैग्स होते हैं या फिर इनकी रोप्स होती हैं हमारे पास, तो वो हैं सारी उनके अंदर क्या है स्क्लेरेनकाइमा, जो कि बेसिकली स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है टू द प्लांट पार्ट्स, ठीक है। तो ये, और हमारे पास एक और मेंशन हमने अभी किया है, वो हमें मिलता है in husk of coconut as well. तो अगर आप हस्क ऑफ कोकोनट को देखते हैं तो आप जान सकते हैं कि बेसिकली, अ, जो सेल्स हैं, जो ये Tissues हैं, वो किस टाइप के बने होते हैं। तो उसको आप हस्क को देखकर ही जान जाएंगे किस टाइप के सेल्स हैं और इन्हें हम डेड सेल्स क्यों कह रहे हैं और क्यों कह रहे हैं कि हार्ड हैं, ठीक है, और स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। तो स्क्लेरेनकाइमा को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। These are a type of simple permanent tissues in plants. हमने पढ़ा कि ये जो सेल्स हैं ये थिक वॉल्ड होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं, ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं प्लांट को। डिफरेंट लोकेशंस पर ये मिलते हैं, जस्ट लाइक इन स्टेम। वेन्स हैं जो लीव्स की, वहाँ कवरिंग होगी सीड्स और नट्स की, वहाँ पर ये मिलते हैं। आफ्टर दैट है इनके यूजेस हैं जूट में और फ्लेक्स के अंदर इनके यूजेस होते हैं, यहाँ पर ये यूज होता है। इनके अंदर स्पेशल बात क्या है कि इनके पास एक डिपोजिशन होती है केमिकल की, जिसे हम बोलते हैं लिग्निन, जो इन्हें क्या है इसके जो टिश्यू के डिफरेंट सेल्स हैं उन्हें आपस में स्टिक करके रखता है, ठीक है, और उन सेल्स को क्या है वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है और हार्ड बना देता है उन, इस पूरे टिश्यू के स्ट्रक्चर को। तो ये है about sclerenchyma tissue. Sclerenchyma tissue का अगर मैं, अ, नॉर्मल स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं हम, तो अगर हम देखते हैं कि क्रॉस सेक्शन में हमारे पास इलोंगेटेड सेल्स हैं ऑफ स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू। अब इनके अंदर क्या है, इनके जो इंटरसेलुलर स्पेसेस हैं यहाँ पर सारे में क्या प्रेजेंट है, लिग्निन।
इन्हें हम फाइबर्स भी बोलते हैं। जो स्क्लेरेनकाइमा टिश्यू है इसे हम फाइबर्स भी बोलते हैं। तो फाइबर्स जो यूज़ होते हैं जूट और फ्लेक्स में, वहाँ से हम जान सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से है। लिग्निन को मैंने डॉट से दिखाया है, आप इसको पूरा फिल करके भी दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये क्या हो जाता है, सेल्स हैं, और ये हमारे पास होती है लिग्निन की डिपोजिशन। हमने कॉलेनकाइमा में देखा है कि पर्टिकुलर कॉर्नर्स पे ही थिक, थिकनिंग होती है, वो डिपोजिशन होती है। यहाँ पर हमने देखा है कि इनके अंदर टोटली सारी ही जो सेल्स हैं वो सराउंडेड होते हैं बाय द लिग्निन। तो ये था ऑल अबाउट स्क्लेरेनकाइमा। ऐसे ही डिफरेंट टॉपिक्स के लिए अगर अभी तक आपने abhyasonline.in पर रजिस्टर नहीं किया है तो अभी रजिस्टर कीजिए। आपको इनके क्या बेनिफिट होने वाला है वहाँ पर रजिस्टर करने से, आपको बेसिकली किसी भी चैप्टर के किसी भी कंसेप्ट को वहाँ जाकर आप कंसेप्चुअली पढ़ेंगे, मतलब वहाँ पर रोट लर्निंग आपको नहीं मिलेगी। अगर आप रजिस्टर करते हैं तो वहाँ आपके कंसेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग बनाने का काम होता है। तो आप जैसे जैसे जिस कंसेप्ट को पढ़ते हैं उसके वहाँ पर आपको प्रॉपर नोट्स मिलते हैं, जिस जो कि आपको सोचने के लिए मजबूर करते हैं। उन नोट्स को पढ़िए, उन वीडियोस को देखिए और कंसेप्ट को प्रॉपरली समझिए। समझने के बाद आप उन कंसेप्ट्स के ऊपर टेस्ट दे सकते हैं। टेस्ट से आपकी टेस्टिंग हो जाती है कि क्या आपने वो कंसेप्ट सही से पढ़ा है या नहीं पढ़ा है। अगर आपका टेस्ट में प्रॉपर स्कोर नहीं आता है या प्रिपेयर नहीं है तो आप दोबारा उस कंटेंट को पढ़िए, उस वीडियोस को देखिए। उसके बाद जो टेस्ट आपको कंडक्ट होता है उसे देने के बाद आपको एक प्रॉपर एनालिसिस मिलती है। उस एनालिसिस में आप स्ट्रॉन्ग, मॉडरेट और वीक एरियाज जानते हैं कि पर्टिकुलर कंसेप्ट के कौन से ये एरियाज हैं। अगर आप ज़्यादा टाइम मॉडरेट और वीक एरियाज को देते हैं तो ऑटोमेटिकली आपका वो पर्टिकुलर कंसेप्ट है वो स्ट्रॉन्ग हो जाता है। तो ऐसे डिफरेंट कंसेप्ट्स जो आपको ऐसा लगता है कि वीक हैं आपके या आप उन्हें पढ़ना चाहते हैं या उन्हें स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं, तो ऐसे ही डिफरेंट कंसेप्ट्स के ऊपर अगर आप काम कर लेते हैं तो ऑटोमेटिकली किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का कोई भी सिलेबस हो आप उसे आराम से पढ़ सकते हैं और किसी भी एग्जाम में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो अगर अभी तक रजिस्टर नहीं किया है, do register to our web portal which is abhyasonline.in.